इस राजा ने लोहे का मुखौटा उठाया और जैसे ही उसे अपने चेहरे पर लगाया, उसे तुरंत घुटन महसूस हुई। उसने तुरंत मास्क को एक बक्से में बंद कर दिया और अपने जुड़वा भाई को बुलाया और उसके ऑर्डर पर सैनिकों ने फिलिप को नीचे गिरा दिया, जिससे वह हिल नहीं पाए और राजा ने ज़बरदस्ती उसके चेहरे पर लोहे का मुखौटा लगा दिया, क्योंकि वह राजा से भी सुंदर था। और अब फिलिप की सुंदरता को ताले से बंद कर दिया। अगले छह सालों तक फिलिप को लोहे का मुखौटा पहने रहना पड़ा और भीड़ भाड़ से दूर कैद में रखा गया। कोई भी उससे मिलने नहीं गया। अकेलेपन में वो केवल कागज़ के हवाई जहाज़ के साथ खेल सकता था या चंद्रमा की एक झलक पाने और आज़ादी की सोचने के लिए ऊँची दीवारों पर चढ़ सकता था। फिर एक दिन उसे बचाने एक आदमी आया। एक मोटा पुजारी जेल के सैनिक के साथ उसकी जेल में आ गया। गार्ड के चले जाने के बाद पुजारी ने फिलिप को चुप रहने का इशारा किया। फिर उसने चुपचाप कपड़े उठाए और फिलिप के सामने एक बंधा हुआ शरीर गिरा दिया। शरीर ने भी फिलिप जैसा मुखौटा पहना हुआ था और उसने फिलिप को अपने अंदर छुपाकर सैनिकों से फिलिप के मरने के बारे में बताकर उस शरीर को जला दिया और फिलिप को बाहर निकाल लिया। लेकिन राजा को पता चल जाता है और वह उसे फिर पकड़ लेता है। लेकिन तभी दूसरे राज्य का जासूस हमला कर देता है। लेकिन तभी राजा बीच में आ जाता है और इस हमले में राजा मर जाता है और फिलिप का मुखौटा हटाया जाता है, जिससे उसके पूरे चेहरे पर बाल आ चुके थे। लेकिन अब फिलिप को राजा चुना जाता है।